नमस्कार सभी को। आज का हमारा पाठ वर्षा ऋतु में पावस। इसमें पर्वतीय प्रदेश में प्रकृति अपना जो अलग अलग वेश ग्रहण करती है, अलग अलग प्रकार के रूप दिखाती है, उसका वर्णन किया है। इस ऋतु में प्रकृति निम्नलिखित परिवर्तन लेती है। विशाल आकार वाला पर्वत तालाब के स्वच्छ जल रूपी दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखता है, यानी कि तालाब में आकाश का प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है, उसकी छाया दिखाई दे रही है। पर्वत पर असंख्य फूल खिल जाते हैं। झरनों का पानी मोती की लड़ियों के समान सुशोभित होता है। झरनों का पानी ऐसा हो जाता है जैसे मोती के समान वह दिखाई देने लग जाता है। ऊंचे वृक्ष आकाश की ओर एकटक देखने लग जाते हैं। बादलों के छा जाने से पर्वत अदृश्य हो जाता है, दिखाई नहीं देता है। ताल से उठते हुए धुएं को देखकर लगता है कि मानो आग लग गई हो। आकाश में तेजी से इधर उधर घूमते हुए बादल अत्यंत आकर्षक दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो एक शब्द आया है मेखलाकार। मेखलाकार जो शब्द है वह मेखला प्लस आकार से मिलकर के बना है। मेखला क्या होता है? स्त्रियों का एक आभूषण होता है जो कमर में वह पहनते हैं। और पर्वतों का ढलान देख करके कवि को लगता है कि पृथ्वी ने मेखला को धारण कर रखा है, यानी कि उन्होंने आभूषण पहन रखा है पृथ्वी ने। यहाँ फिर से एक और शब्द आता है कि सहग्न दृग सुमन। सहग्न दृग सुमन जो है यहाँ पर पर्वत पर खिले हुए फूलों के लिए यहाँ पर कवि ने प्रयोग किया है। वर्षा काल में पर्वतीय भाग में हजारों की संख्या में फूल खिले रहते हैं, आपने देखा भी होगा। तो कवि इन पुष्पों में पर्वत की आंखों की कल्पना करता है। पर्वत अपने नीचे फैले तालाब रूपी दर्पण में फूल रूपी नेत्र, यानी कि किसकी तुलना यहाँ पर हुई है? फूल की और नेत्रों की तुलना हुई है, और उसके द्वारा अपने सौंदर्य को निहार रहा है। तालाब में खुद को ही देख रहा है, जैसे हम शीशे में खुद को देखते हैं। यहाँ पर मानवीयकरण हुआ है, किसका? पर्वत का मानवीयकरण हुआ है और फूलों की सुंदरता का चित्रण भी हुआ है। कवि ने तालाब की समानता दर्पण की तरह दिखाई है। किसकी तुलना यहाँ पर हुई है? दर्पण की और तालाब की तुलना यहाँ पर की गई है। शीशे की तुलना किससे की गई है? पोखर से, तालाब से की गई है। इसका कारण है कि पर्वतीय प्रदेश में पर्वत के पास हमेशा ही जल होता है।
और जो जल होता है तालाब का वो बिल्कुल स्वच्छ होता है, उसमें हमेशा छाया बनती रहती है पहाड़ों की, प्रतिबिंब बनता रहता है और जिसे हम क्लियरली देख सकते हैं, स्पष्ट रूप से हम देख सकते हैं। मानो तालाब शीशा हो, मानो तालाब दर्पण हो। पहाड़ भी इस तालाब रूपी दर्पण में अपना प्रतिबिंब देख करके आत्ममुग्ध हो रहा है, खुश हो रहा है। पर्वत के हृदय से उठकर ऊंचे ऊंचे वृक्ष आकाश की ओर देख करके उसे छूने के प्रयास कर रहे हैं, मानो वे अपने किसी उच्च आकांक्षा को पाने के लिए उसे देख रहे हों। उच्च आकांक्षा यानी हमारी जो इच्छाएं होती हैं, उच्च लेवल की आकांक्षाएं, उन्हें प्राप्त करने के लिए पेड़ वृक्ष जो हैं आकाश की ओर निहार रहे हैं, देख रहे हैं और वे बिल्कुल मौन रह करके ऐसा लग रहा है जैसे कोई संदेश दे रहे हों और चुपचाप रह करके अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हों। पर्वतीय प्रदेश में जब वर्षा होती है तो बादल काफ़ी नीचे आ जाते हैं। अगर हम पहाड़ों पर जाते हैं तो हमें बादल नीचे दिखाई देंगे, तो कभी-कभी लगता है कि हम बादलों के बीच में हो गए हैं। ऐसे में अचानक वर्षा होने लगती है, बादल और कोहरा इतना घना हो जाता है कि आसपास का दृश्य दिखना हमें बंद हो जाता है। ऐसे में साल के वृक्ष भी बादलों से ढक जाते हैं और मूसलाधार बारिश होकर के पेड़ धरती में धंस जाते हैं। झरने पर्वत के गौरव का गान कर रहे हैं। कवि ने बहते हुए झरनों की तुलना मोतियों की लड़ियों से की है। पहाड़ी की छाती पर बहने वाले झाग यानी फेन या झरने जो होते हैं वो अत्यंत मनोरम दिखाई दे रहे हैं और झरझर की ध्वनि वहाँ से आ रही है और ऐसा लग रहा है कि वह पहाड़ की महानता का गुणगान वहाँ से कर रहे हैं और उनमें उत्साह भी है, उमंग भी है। पावस ऋतु में पहाड़ों के क्षेत्र में प्रकृति अपना समय बदलती रहती है, रूप बदलती रहती है। कभी बादल छा जाते हैं, कभी धूप आ जाती है। बादलों की सघनता के कारण यानी बहुत ज़्यादा बादल होते हैं, उससे हमारे पेड़ पौधे दिखाई देना बंद हो जाते हैं। तालाब के पानी से हमें ऐसा लगेगा कि धुआं सा उठ रहा है। बहुत ठंड का मौसम होगा, जब बादल होंगे तब हमें लगेगा कि धुआं वहाँ से उठ रहा है और शाल के पेड़ भयभीत होकर धरती में धंसते हुए ऐसे नजर आते हैं। ऐसा लग रहा है कि वो धरती के अंदर जा रहे हैं क्योंकि बादल उड़ रहे होते हैं। बादलों के साथ पहाड़ भी हमें उड़ते हुए दिखाई देते हैं। इधर वर्षा के बीच बादल उड़कर इधर उधर घूमते फिरते हैं, जिन्हें देखकर लगता है कि इंद्र इन बादलों के विमान पर बैठकर, यानी कि इंद्र देवता बादलों के विमान पर बैठा है इंद्रजाल अपनी माया की लीला दिखा रहा है, अपनी सारी माया वह दिखा रहा है। वृक्ष भी पर्वत के हृदय से उठ उठकर ऊंची आकांक्षाओं के समान आकाश की ओर देख रहे हैं। यह थी हमारी आज की कविता।